हेलो दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर Shiw Raj singh। स्वागत है आपका मेरे channel History with Singh में। दोस्तों आशा है आप लोग अच्छे से होंगे, बढ़िया अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो आज आप पढ़ेंगे कक्षा आठ Class-8 का अध्याय दो, NCERT History की किताब है। ठीक है, इसमें जो चैप्टर का नाम है व्यापार से साम्राज्य तक कंपनी की सत्ता स्थापित होती है। ठीक है, ये आपका अध्याय का नाम है। तो इसके पीछे मैंने दोस्तों आपको क्लास जो है six, class seven NCERT history पूरी कंप्लीट करा चुका हूँ, आपको पढ़ाया भी और अपलोड, अपलोड भी कर चुका हूँ। ठीक है, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिए। एनसीईआरटी दोस्तों आप जो भी तैयारी कर रहे हैं उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण किताब आपके लिए है। ठीक है, इसे आप पढ़ लेंगे तो आपकी तैयारी जो है और अच्छी हो जाएगी। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, मुगल बादशाहों में औरंगजेब आखिरी शक्तिशाली बादशाह थे। ठीक है, उन्होंने वर्तमान भारत के एक बहुत बड़े हिस्से पर नियंत्रण स्थापित कर लिया था। सत्रह सौ सात में उनकी मृत्यु के बाद बहुत सारे मुगल सूबेदार और बड़े-बड़े जमींदार अपनी ताकत दिखाने लगे थे। उन्होंने अपने क्षेत्रीय रियासतें कायम कर ली थी। जैसे-जैसे विभिन्न भागों में ताकतवर क्षेत्रीय रियासतें सामने आने लगी, दिल्ली अधिक दिनों तक प्रभावी केंद्र के रूप में नहीं रह सकी। ठीक है, अठारहवीं सदी के उत्तरार्ध तक राजनीतिक क्षितिज पर अंग्रेजों के रूप में एक नई ताकत उभरने लगी। क्या आप जानते हैं कि अंग्रेज पहले पहल एक छोटी सी व्यापारिक कंपनी के रूप में भारत आए थे और यहाँ के इलाकों पर कब्जे में उनकी ज़्यादा दिलचस्पी नहीं थी। तो फिर ऐसे कैसे हुआ एक दिन वे एक इस विशाल साम्राज्य के स्वामी बन बैठे? इस अध्याय में आप देखेंगे कि यह कैसे हुआ। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पे चित्र नंबर एक जो है दिखाया गया है। यहाँ पे देखिए कैप्टन हडसन द्वारा बहादुर शाह जफर, ये देखिए बहादुर शाह जफर आपको दिखाए गए हैं बीच में, और उनके बेटों की गिरफ्तारी। देखिए उनके बेटों की गिरफ्तारी आप देख पा रहे हैं। ठीक, उनके बेटों की गिरफ्तारी। औरंगजेब के बाद कोई मुगल बादशाह इतना ताकतवर तो नहीं हुआ, लेकिन एक प्रतीक के रूप में मुगल बादशाहों का महत्व बना हुआ था। जब अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में ब्रिटिश शासन के विरुद्ध भारी विद्रोह शुरू हो गया तो विद्रोहियों ने मुगल मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर को ही अपना नेता मान लिया था। जब विद्रोह कुचल दिया गया तो कंपनी ने बहादुर शाह जफर को देश छोड़ने के लिए मजबूर कर दिया और उनके बेटों को जफर के सामने ही मार डाला। देख रहे हैं, ये चित्र में आप देख पा रहे हैं। आगे देखिए, अगला पॉइंट आपका है पूर्व में ईस्ट इंडिया कंपनी का आना। देखें, सन 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी ने इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ प्रथम से चार्टर अर्थात इजाजतनामा हासिल कर लिया। ठीक है, कब जो है, एक बार और ध्यान दीजिए, सन 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी ने इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ प्रथम से चार्टर अर्थात इजाजतनामा हासिल कर लिया, जिससे कंपनी को पूरब में व्यापार करने का एकाधिकार मिल गया। इस इजाजतनामे का मतलब यह था कि इंग्लैंड की कोई और व्यापारिक कंपनी इस इलाके में ईस्ट इंडिया कंपनी से होड़ नहीं कर सकती थी। ठीक, इस चार्टर को खंगाल सक इस चार्टर के सहारे कंपनी समुद्र पार जाकर नए इलाकों को खंगाल सकती थी। वहाँ से सस्ती कीमत पर चीज़ें खरीदकर उन्हें यूरोप में ऊंची कीमत पर बेच सकती थी। कंपनी को दूसरे अंग्रेज व्यापारिक कंपनियों से प्रतिस्पर्धा का कोई भय नहीं था। इस उस जमाने में वाणिज्यिक कंपनियां मोटे तौर पर प्रतिस्पर्धा से बचकर ही मुनाफा कमा सकती थी। अगर कोई अगर कोई प्रतिस्पर्धी न हो तभी वे सस्ती चीज़ें खरीद के उन्हें ज़्यादा कीमत पर बेच सकती थी। लेकिन यह लेकिन यह शाही दस्तावेज दूसरी यूरोपीय ताकतों को पूरब के बाजारों में आने से नहीं रोक सकता था। ठीक है, जब तक इंग्लैंड जहाज अफ्रीका के पश्चिमी तट को छूते हुए Cape of Hood Cape of Hood का चक्कर लगाकर हिंद महासागर पार करते, तब तक पुर्तगालियों ने भारत के पश्चिमी तट पर अपनी उपस्थिति दर्ज करा दर्ज करा दी थी। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे मैप में बना भी हुआ है ये कैसे आ रहे हैं। देखिए अठारहवीं सदी में भारत तक आने के रास्ते, अब ये रास्ते देखिए, यहाँ ब्रिटिश, देखिए जो ब्रिटिश हैं, देखिए इस तरह इनका आगमन होता है। और ये केप ऑफ हुड, ये देखिए अफ्रीका में, ठीक, यहाँ से ये आ रहे हैं। और उसके बाद फिर ये देखिए मद्रास, ये देखिए रास्ता बम्बई, और यहाँ से ये इधर भी बढ़ते हैं, ठीक है। तो ये रास्ते आप देख पा रहे हैं। और ये देखिए कैंटोन, और यहाँ से आप देखिए कोलकाता रास्ता, ठीक। तो इस तरह जो है आगमन होता था ब्रिटिशों का। अब यहाँ पे एक शब्द आपने देखा, वाणिज्यिक कंपनियां, है ना। वाणिज्यिक क्या है, आइए इसे समझिए। एक ऐसा व्यावसायिक उद्यम जिसमें चीज़ों को सस्ती कीमत पर खरीदकर और ज़्यादा कीमत पर बेचकर, यानी मुख्य रूप से व्यापार के जरिए मुनाफा कमाया जाता है, ठीक है। देखिए आगे, वे गोवा में अपना ठिकाना बना चुके थे। पुर्तगाल के खोजी यात्री वास्को द गामा ने चौदह सौ अट्ठानवे में पहली बार भारत पहुँचे, पहुँचने के इस समुद्री मार्ग का पता लगाया था, ठीक है। सत्रहवीं शताब्दी की शुरुआत, शुरुआत तक डच भी हिंद महासागर में व्यापार की संभावनाएं तलाशने लगे थे। कुछ ही समय बाद फ्रांसीसी व्यापारी भी सामने आ गए। समस्या यह थी कि सारी कंपनियां एक जैसी चीज़ें ही खरीदना चाहती थी। यूरोप के बाजार में भारत के बने बारीक सूती कपड़े, रेशम की ज़बरदस्त मांग थी। इसके अलावा काली मिर्च, लौंग, इलायची, दालचीनी की भी ज़बरदस्त मांग रहती थी। यूरोपीय कंपनियों के बीच इस बड़ी प्रतिस्पर्धा से भारतीय बाजारों में इन चीज़ों की कीमत, कीमतें बढ़ने लगी और उनसे मिलने वाला मुनाफा गिरने लगा। अब इन व्यापारिक कंपनियों को फलने फूलने का यही एक रास्ता था कि वे अपने प्रतिस्पर्धी कंपनियों को ख़त्म कर दें, ठीक है। लिहाजा बाजारों पर कब्जे की इस होड़ ने व्यापारिक कंपनियों के बीच लड़ाइयों की शुरुआत कर दी। सत्रहवीं और अठारहवीं सदी में जब भी मौका मिला, कोई किसी एक कंपनी किसी दूसरी कंपनी के जहाज़ डुबो देती, रास्ते में रुकावटें खड़ी कर देती, माल से लदे जहाज़ों को आगे बढ़ने से रोक देती। यह व्यापार हथियारों की मदद से चल रहा था। व्यापारिक चौकियों को किलेबंदी के जरिए सुरक्षित रखा जाता था।
अपनी बस्तियों को किलेबंद करने और व्यापार में मुनाफा कमाने के इन कोशिशों के कारण स्थानीय शासकों से भी टकराव होने लगे। इस प्रकार व्यापार और राजनीति एक दूसरे से अलग रखना कंपनी के लिए मुश्किल होता जा रहा था। आइए देखें यह कैसे हुआ। अब देखिए अगला पॉइंट है, ईस्ट इंडिया कंपनी बंगाल में व्यापार शुरू करती है। इसे देखें आप, पहली इंग्लिश फैक्ट्री सोलह सौ इक्यावन में हुगली नदी के किनारे शुरू हुई। ठीक है, कंपनी के व्यापारी यहीं से अपना काम चलाते थे। इस व्यापारियों को उस जमाने में फैक्टर कहा जाता था। इस फैक्ट्री में वेयर हाउस था जहां निर्यात होने वाली चीज़ों को जमा किया जाता था। यहीं पर उसके दफ्तर थे जिसमें कंपनी के अफसर बैठते थे। जैसे जैसे व्यापार फैला, कंपनी ने सौदागरों और व्यापारियों को फैक्ट्री के आसपास आकर बसने के लिए प्रेरित किया। सोलह सौ छियानवे ईस्वी तक कंपनी ने इस आबादी वाले आबादी के चारों तरफ एक, एक किला बनाना शुरू कर दिया था। ठीक है, दो साल बाद उसे मुगल अफसरों को रिश्वत देकर तीन गांवों की जमींदारी भी खरीद ली। इससे एक गांव, एक गांव कालीकाता था। इसमें से एक गांव कालीकाता था जो बाद में कलकत्ता बना। अब इसे कोलकाता कहा जाता है। कंपनी ने मुगल सम्राट औरंगजेब को इस बात के लिए भी तैयार कर लिया कि वह कंपनी को बिना शुल्क चुकाए व्यापार करने का फरमान जारी कर दें। ठीक है, अब फरमान क्या होता है? फरमान यानी एक शाही आदेश। आगे देखें, कंपनी ज़्यादा से ज़्यादा रियासतें हासिल करने और पहले से मौजूद अधिकारों का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाने लगी हुई थी, लगी हुई थी, उठाने में लगी हुई थी। उदाहरण के लिए औरंगजेब के फरमान से केवल कंपनी को ही शुल्क मुक्त व्यापार का अधिकार मिला। कंपनी के जो अफसर निजी तौर पर व्यापार चलाते उन्हें यह छूट नहीं थी, लेकिन उन्होंने भी शुल्क चुकाने से इनकार कर दिया। इससे बंगाल में राजस्व वसूली बहुत कम हो गई। ठीक है, ऐसे में भला बंगाल के नवाब मुर्शिद कुली खां क्यों न विरोध करते। देखिए यहाँ पे चित्र नंबर तीन आप देख पा रहे हैं, मद्रास के जहाज़ों से सामान लाती स्थानीय नौकाएं। ये देखिए स्थानीय नौकाएं आप देख पा रहे हैं। और विलियम सिम, सिम्पसन द्वारा बनाया गया अठारह सौ सड़सठ का दोस्तों ये आप चित्र है, अठारह सौ सड़सठ ईस्वी का। ये आप देख पा रहे हैं कि किस तरह जो है सामान आ रहा है। ये देखिए छोटी नाव है और सामान देखिए उतारे गए हैं, लादे जा रहे हैं, उतारे जा रहे हैं। ये देखिए मकान आपके किस तरह के हैं, दिख रहे हैं। चलिए आगे देखिए, व्यापार से युद्धों तक। अब इस पॉइंट को आप देखिए, रॉबर्ट क्लाइव का यहाँ पे चित्र आप देख पा रहे हैं, चित्र नंबर चार। अब देखिए अठारहवीं सदी की शुरुआत में कंपनी और बंगाल के नवाबों का टकराव काफ़ी बढ़ गया। औरंगजेब की मृत्यु के बाद बंगाल के नवाब अपनी ताकत दिखाने लगे थे। उस समय दूसरी क्षेत्रीय ताकतों की स्थिति भी ऐसी ही थी। मुर्शिद कुली खान के बाद अलीवर्दी खान और उसके बाद सिराजुद्दौला बंगाल के नवाब बने। ये सभी शक्तिशाली शासक थे। उन्होंने अपनी कम, उन्होंने कंपनी को रियायतें देने से मना कर दिया। व्यापार का अधिकार देने के बदले कंपनी से नजराने मांगे, उसे सिक्के ढालने का अधिकार नहीं दिया और उसकी किलेबंदी को बढ़ाने पर रोक दिया। कंपनी पर धोखाधड़ी का आरोप लगा, आरोप लगाते हुए उन्होंने दलील दी कि उसकी वजह से बंगाल सरकार की राजस्व वसूली कम होती जा रही है और नवाबों की ताकत कमज़ोर पड़ रही है। कंपनी टैक्स चुकाने को तैयार नहीं थी। उसके अफसरों ने अपमान, अपमानजनक चिट्ठियां लिखी और नवाब और उसके अधिकारियों को अपमानित करने का प्रयास किया। ठीक है, कंपनी का कहना था कि स्थानीय अधिकारियों की बेतुकी मांगों से कंपनी का व्यापार तबाह हो रहा है। व्यापार तभी फल फूल सकता है जब सरकार शुल्क हटा ले। कंपनी को इस बात का ये भी यकीन था कि अपना व्यापार फैलाने के लिए उसे अपनी आबादी बढ़ानी होगी, गांव खरीदने होंगे और किलों का पुनर्निर्माण करना होगा। ये टकराव दिनों दिन गंभीर होते गए। अंततः इन टकरावों की परिणति प्लासी के प्रसिद्ध युद्ध के रूप में हुई।
ठीक है, अब देखिए प्लासी का युद्ध 1756 में ईस्वी में अलीवर्दी खान के बाद मृत्यु के बाद सिराजुद्दौला बंगाल के नवाब बने। कंपनी को सिराजुद्दौला की ताकत से काफ़ी भय था। सिराजुद्दौला की जगह कंपनी एक ऐसी कठपुतली नवाब चाहती थी जो उसे व्यापारिक रियासतें और अन्य सुविधाएं आसानी से देने में आनाकानी न करे। समझ रहे हैं ना? ध्यान दीजिए, 1756 में अलीवर्दी खान की मृत्यु हुई और सिराजुद्दौला क्या हुआ, नवाब बना। कंपनी को सिराजुद्दौला की ताकत से काफ़ी भय था। सिराजुद्दौला की जगह कंपनी एक ऐसा कठपुतली नवाब बनाना चाहती थी जो उसे व्यापारिक रिया-, रियायतें और अन्य सुविधाएं आसानी से देने में आनाकानी न करे। अब यहाँ पे एक शब्द है कठपुतली, तो कठपुतली क्या होता है इसे आप समझिए। यह एक खिलौना होता है जिसे आप धागों के सहारे अपने हिसाब से नचाते हैं। जो व्यक्ति किसी और के इशारे पर चलता है उसे भी मजाक उड़ाने के लिए अक्सर कठपुतली कहा जाता है। ठीक है, आगे देखें, कंपनी ने प्रयास किया कि सिराजुद्दौला के प्रतिद्वंदियों में से किसी को नवाब बना दिया जाए। कंपनी को कामयाबी नहीं मिली। जवाब में सिराजुद्दौला ने हुक्म दिया कि कंपनी उस उनके राज्य के राजनीतिक मामलों में टांग अड़ाना बंद कर दे, किलेबंदी रोके और बाकायदा राजस्व चुकाए। जब दोनों पक्ष में पीछे हटने को तैयार नहीं हुए तो अपने तीस हजार सिपाहियों के साथ नवाब ने कासिम बाजार में स्थित इंग्लिश फैक्ट्री पर हमला बोल दिया। नवाब नवाब की फौजों ने कंपनी के अफसरों को गिरफ्तार कर लिया, गोदाम पर ताला डाल दिया, अंग्रेजों के हथियार छीन लिए और अंग्रेजी जहाज़ों को घेर लिया। इसके बाद नवाब ने कंपनी की कलकत्ता स्थित किले पर कब्जे के लिए उधर का रुख किया। ठीक है, अब यहाँ पे एक देखिए कॉलम में है, क्या आप जानते थे, देखिए इसे पढ़िए। क्या आप जानते थे कि प्लासी का प्लासी का यह नाम किस तरह पड़ा? दरअसल असली नाम पलासी पलासी था, जिसे अंग्रेजों ने बिगाड़कर प्लासी कर दिया। इस जगह को पलासी यहाँ पाए जाने वाले पलास के फूलों फूलों के कारण कहा जाता था। पलास के खूबसूरत लाल फूलों से गुलाल बनाया जाता है, जिसका होली पर इस्तेमाल होता है। ठीक, आइए आगे देखिए। कलकत्ता के यहाँ से निकल जाने की खबर सुन, सुनने पर मद्रास में तैनात कंपनी के अफसरों ने रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में सेनाओं को रवाना कर दिया।
ये देखिए चित्र नंबर पाँच यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। तो ये चित्र नंबर पाँच महान्यायालय कक्ष ये है East India come East India House Leadenhall Street का ये दृश्य आप देख पा रहे हैं दोस्तों। ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी की कोर्ट ऑफ प्रापराइटर की लंदन स्थित लेंडल हॉल स्ट्रीट पर बने ईस्ट इंडिया हाउस में बैठकें होती थी। यह ऐसी ही एक सभा का चित्र है। और चित्र नंबर छः आप देख रहे हैं, यहाँ पे सिराजुद्दौला का जो चित्र बना है आप देख रहे हैं। चलिए आगे आइए, देखिए इस सेना की नौसैनिक बेड़ी की मदद भी मिल रही थी। इसके बाद नवाब के साथ लंबे समय तक सौदेबाजी चली। आखिरकार सत्रह सौ सत्तावन में रॉबर्ट क्लाइव ने प्लासी के मैदान में सिराजुद्दौला के खिलाफ कंपनी की सेना सेना का नेतृत्व किया। ठीक है, नवाब सिराजुद्दौला की हार का एक बड़ा कारण उसके सेनापतियों में से एक सेनापति मीर जाफर की कारगुजारियां भी थी। मीर जाफर की टुकड़ियों ने इस युद्ध में हिस्सा नहीं लिया। रॉबर्ट क्लाइव ने यह कहकर उसे अपने साथ मिला लिया कि सिराजुद्दौला को हटाकर मीर जाफर को नवाब बना दिया जाएगा। ठीक, अब आइए एक स्रोत नंबर एक यहाँ पे देखिए इसको, संपन्नता का आश्वासन। यहाँ पे इसे आप देखिए, इंग्लैंड के लोग ईस्ट इंडिया कंपनी की शासकीय महत्वाकांक्षाओं को संदेह और अविश्वास से देखते थे। ठीक है, प्लासी की लड़ाई के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने अंग्रेज सम्राट के एक मुख्य विदेश मंत्री विलियम पिट को सात जनवरी सत्रह सौ उनसठ ईस्वी को कलकत्ते से एक चिट्ठी भेजी थी। देखिए, लेकिन इतनी विशाल सत्ता एक वाणिज्यिक कंपनी के लिए बहुत बड़ी बात होगी। मैं खुद यह सोचकर अभिभूत हूँ कि इस समृद्ध रियासतों पर पूरा कब्जा हासिल करने में कोई परेशानी नहीं आएगी। जब मैं यह फैसला आप पर छोड़ता हूँ कि क्या आप सालाना बीस लाख स्टर्लिंग की आमदनी और तीन प्रांतों का कब्जा कोई ऐसी चीज़ है जिस पर इतना शोर मचाना उचित हो।
चलिए आगे देखिए। प्लासी की जंग इसलिए महत्वपूर्ण मानी जाती है क्योंकि भारत में यह कंपनी की पहली बड़ी जीत थी। प्लासी की जंग के बाद सिराजुद्दौला को मार दिया गया और मीर जाफर नवाब बना। कंपनी अभी भी शासन की जिम्मेदारी संभालने को तैयार नहीं थी। उसका मूल उद्देश्य तो व्यापार को फैलाना था। अगर यह काम स्थानीय शासकों की मदद से बिना लड़ाई लड़े ही किया जा सकता था तो किसी राज्य को सीधे अपने कब्जे में लेने की क्या जरूरत थी। जल्द ही कंपनी को एहसास होने लगा कि यह रास्ता भी आसान नहीं है। कठपुतली नवाब भी हमेशा कंपनी के इशारों पर नहीं चलते थे। आखिरकार उन्हें भी तो अपनी प्रजा के नज़र में सम्मान और संप्रभुता का दिखावा करना पड़ता था। तो फिर कंपनी क्या करती? जब मीर जाफर ने कंपनी का विरोध किया तो कंपनी ने हटाकर मीर कासिम को नवाब बना दिया। जब मीर कासिम परेशान हो करने लगा लगा तो बक्सर की लड़ाई सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में उसको भी हराना पड़ा। उसे बंगाल से बाहर कर दिया गया और मीर जाफर को दोबारा नवाब बनाया गया। अब नवाब को हर महीने पाँच लाख रुपए कंपनी को चुकाने थे। कंपनी अपने सैनिक खर्चों से निपटने, व्यापारिक ज़रूरतों, अन्य खर्चों को पूरा करने के लिए और पैसा चाहती थी। कंपनी और ज़्यादा इलाके तथा ज़्यादा कमाई चाहती थी। सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में मीर जाफर की मृत्यु हुई। तब तक कंपनी के इरादे बदल चुके थे। कठपुतली नवाबों के नवाबों के साथ अपने खराब अनुभवों को देखते हुए क्लाइव ने ऐलान किया कि अब उसे अब हमें अब हमें खुद ही नवाब बनना पड़ेगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए स्रोत दो दिखा लिखा हुआ है। देखिए नवाब की शिकायतें, इसे आप देखिए। 1733 में बंगाल के नवाब ने इंग्लिश व्यापारियों के बारे में यह कहा था, जब वे हमारी जब वे पहली बार हमारे देश में आए तो उन्होंने सरकार के सामने विनती करते हुए कहा था कि उन्हें एक फैक्ट्री बनाने के लिए थोड़ी सी ज़मीन दे दी जाए। उन्हें वह ज़मीन तो मिल गई, पर उन्होंने तो वहाँ मजबूत किला ही खड़ा कर डाला। इसके चारों तरफ गड्ढे बना दिए जो नदी से जुड़ते जुड़ते हैं। दीवारों पर उन उन्होंने न जाने कितनी तोपें तैनाते कर तैनात कर दी। उन्होंने बहुत सारे सौदागरों और अन्य लोगों को अपने मातहत रहने के लिए तैयार कर लिया और वह एक लाख रुपए राजस्व वसूल कर रहे हैं। वे असंख्य औरतों और मर्दों को उनके ही देश में गुलाम बनाकर लूट खसोट रहे हैं। ठीक है, अब आइए इधर। आखिरकार सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में मुगल सम्राट ने कंपनी को ही बंगाल प्रांत का दीवान नियुक्त कर दिया। ठीक है, दीवानी मिल, मिलने के कारण कंपनी को बंगाल के विशाल राजस्व संसाधनों पर नियंत्रण मिल गया था। इस तरह कंपनी एक पुरानी समस्या हल हो गई। अठारहवीं सदी की शुरुआत से ही भारत के साथ उसका व्यापार बढ़ता जा रहा था, लेकिन उसे भारत से ज़्यादातर चीज़ें ब्रिटेन से लाने लाए गए सोने और चांदी के बदले खरीदनी पड़ती थी। इसकी वजह से, इसकी वजह यह थी कि उस समय ब्रिटेन के पास भारत में बेचने के लिए कोई चीज़ नहीं थी। प्लासी के जंग के बाद ब्रिटेन से सोने की निकासी कम होने लगी और बंगाल की दीवानी मिलने के बाद तो ब्रिटेन से सोना लाने की ज़रूरत ही नहीं रही। अब भारत से होने वाले आमदनी के सहारे ही कंपनी अपने खर्चे चला सकती थी और इस कमाई से कंपनी भारत में सूती रेशमी कपड़ा खरीद सकती थी, अपनी फौजों को संभाल सकती थी, कलकत्ते में किलों और दफ्तरों के निर्माण की लागत उठा सकती थी। देख रहे हैं ना, अब देखिए स्थिति बदल गई है। अब क्या हो रहा है, अब भारत में होने वाली आमदनी के सहारे ही कंपनी अपने खर्चे चला सकती थी। इस कमाई के, इस कमाई से कंपनी भारत में सूती और रेशमी कपड़ा खरीद सकती थी, अपनी फौजों को संभाल सकती थी और कलकत्ते में किलों और दफ्तरों की के निर्माण की लागत उठा सकती थी। ठीक है, अब देखिए आगे, कंपनी के अफसर नवाब बन बैठे। नवाब बनने का क्या मतलब था? इसका एक मतल-, मतलब तो यही था कि कंपनी के पास अब सत्ता और ताकत थी, लेकिन इसके कुछ और फायदे थे भी थे। कंपनी का हर कर्मचारी नवाबों की तरह जीने की ख्वाब देखने लगा था। ठीक है, आगे देखिए, प्लासी के युद्ध के बाद बंगाल के असली नवाबों को इस बात के लिए बाध्य किया गया कि वे कंपनी के अफसरों को निजी तोहफे के तौर पर जमीन और बहुत सारा पैसा दें। खुद रॉबर्ट क्लाइव ने भारत में बेहिसाब दौलत जमा कर ली थी। सत्रह सौ तिरालीस में जब वह इंग्लैंड से मद्रास अब चेन्नई आया था तो उसकी उम्र अठारह साल थी। सत्रह सौ सड़सठ में जब वह जब वह दो बार गवर्नर बनने के बाद हमेशा के लिए भारत से रवाना हुआ तो यहाँ उसकी दौलत देखिए चार लाख पाउंड, देख रहे हैं ना, चार लाख ग्यारह हजार दो पाउंड के बराबर थी। कितनी संपत्ति हो गई उसके पास।
दिलचस्प बात यह है कि गवर्नर के अपने दूसरे कार्यकाल में उसे कंपनी के भीतर फैले भ्रष्टाचार को खत्म करने का काम सौंपा गया था। ठीक है, लेकिन 1772 ईस्वी में ब्रिटिश संसद में उसे खुद भ्रष्टाचार के आरोपों पर अपनी सफाई देनी पड़ी। सरकार को उसकी अकूत संपत्ति के स्रोत संदेहास्पद लग रहे थे। उसे भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार आरोपों से बरी तो कर दिया गया, लेकिन 1774 ईस्वी में उसने आत्महत्या कर ली। कंपनी के सभी अफसर क्लाइव की तरह दौलत इकट्ठा नहीं कर पाए। बहुत सारी बीमारियों और लड़ाई के कारण उस जो है कम उम्र में ही मौत का निवाला बन गए। ठीक है, इसके अलावा उन सभी को भ्रष्ट और बेईमान माना भी सही नहीं होगा। उनमें बहुत सारे अफसर साधारण परिवार से आए थे। उनकी सबसे बड़ी इच्छा बस यही यही इच्छा बस यही थी कि वे भारत में ठीक ठाक पैसा कमाएं और ब्रिटेन लौटकर आराम की ज़िंदगी बसर करें। जो जीत जो जीते जी धन दौलत लेकर वापस लौट गए, उन्होंने वहाँ आलीशान जीवन जिया। उन्हें वहाँ के लोग नवाब नवाब कहते थे। यह भारतीय शब्द नवाब का ही अंग्रेजी संस्करण बन गया था, नवाब। <laughs> देख रहे हैं, उन्हें लोग अक्सर नए अमीरों, सामाजिक हैसियतों में रातों रात ऊपर आने वाले लोगों के रूप में देखते थे। नाटकों और कार्टूनों में उनका मजाक उड़ाया जाता था। ठीक है, यहाँ पे स्रोत नंबर तीन आप देख पा रहे हैं, क्लाइव खुद को कैसे देखता था। अब देखिए, इसे आप देखिए, क्लाइव खुद को कैसे देखता था, इसे आप पढ़ें। संसद की एक समिति के सामने सुनवाई के दौरान क्लाइव ने कहा था, प्लासी की लड़ाई के बाद उस उसने जबरदस्त संयम का परिचय दिया। आइए देखें उसने क्या कहा। ठीक है, उस स्थिति की कल्पना कीजिए जहां प्लासी की जीत ने मुझे ला खड़ा कर दिया था। एक ताकतवर राजा मेरे इशारों पर चल रहा था। एक संपन्न शहर मेरी दया पर था। उसके सबसे दौलतमंद महाजन मेरी एक एक मुस्कुराहट के लिए एक दूसरे के गिरेबान खींच रहे थे। ऐसे मैं ऐसे खजानों के बीच से गुजर रहा था जो सिर्फ मेरे लिए खुलते थे। एक तरफ सोना, दूसरी तरफ जवाहरात थे। अध्यक्ष महोदय, मैं अपने इस संयम को देखकर खुद हैरान हूँ। देख रहे हैं, कंपनी का फैलता शासन। अगला पॉइंट देखिए आप, यदि हम सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के बीच ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा भारतीय राज्यों पर कब्जे की प्रक्रिया को देखें तो कुछ महत्वपूर्ण बातें सामने आती हैं।
ठीक है, किसी अनजान इलाके में कंपनी ने सीधे हम सीधे सैनिक हमला प्रायः नहीं किया। उसने किसी भी भारतीय रियासत का अधिग्रहण करने से पहले विभिन्न राजनीतिक, आर्थिक और कूटनीतिक साधनों का इस्तेमाल किया। ठीक है, बक्सर की लड़ाई सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी के समय हुई है के बाद कंपनी ने भारतीय रियासतों में रेजिडेंट तैनात कर दिए। ये कंपनी के राजनीतिक और व्यावसायिक प्रतिनिधि होते थे। उनका काम कंपनी के हितों को की रक्षा करना और उन्हें आगे बढ़ाना था। रेजिडेंट के माध्यम से कंपनी के अधिकारी भारतीय राज्यों के भीतरी मामलों में भी दखल देने लगे थे। अगला राजा कौन होगा, किस पद पर हो, किस पद पर किसको बिठाया जाएगा, इस तरह की चीज़ें भी कंपनी के अफसर तय करना चाहते थे। कई बार कंपनी की रियासतों पर सहायक संधि भी थोप दी। जो रियासत इस बंदोबस्त को मान लेता था उसे अपनी स्वतंत्र सेनाएं रखने का अधिकार नहीं रहता रहता था। उसे कंपनी की तरफ से सुरक्षा मिलती थी और सहायक सेना के रखरखाव के लिए कंपनी को पैसा देती थी। अगर भारतीय शासक रकम अदा करने में चूक करते थे तो जुर्माने के तौर पर उसका इलाका कंपनी अपने कब्जे में ले जो है ले लेती थी। उदाहरण के लिए जब रिचर्ड वेलेजली गवर्नर जनरल जो है, समय क्या है उसका, गवर्नर जनरल जब था सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी से अठारह सौ पाँच के बीच में जब गवर्नर जनरल था, उस समय अवध के नवाब को अठारह सौ एक में अपना आधा इलाका कंपनी को सौंपने के लिए मजबूर किया गया, क्योंकि नवाब सहायक सेना के लिए पैसा अदा करने में चूक गए थे। इसी आधार पर हैदराबाद के भी कई इलाके छीन लिए गए। यहाँ पे आप देखिए चित्र नंबर सात, अपने बेटों और ब्रिटिश रेजिडेंट, ठीक है, के साथ खड़े नवाब शुजाउद्दौला, टीली कैटल द्वारा बनाया चित्र, तैल सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी। ठीक है, बक्सर की लड़ाई के बाद हुई संधियों के फलस्वरूप नवाब शुजाउद्दौला के ज़्यादातर अधिकार छीन गए। ठीक है, छीन गए थे, लेकिन यहाँ वह रेजिडेंट के सामने अपनी चिर परिचित शाही शानो शौकत के साथ दिखाई दे रहे हैं। आगे देखिए स्रोत नंबर चार यहाँ पे लिखा हुआ है, रेजिडेंट की ताकत क्या होती थी। अब ये जो रेजिडेंट तैनात होते थे इसकी ताकत क्या होती थी, आइए इसे समझें। देखिए, कंपनी द्वारा नियुक्त किए गए रेजिडेंट के बारे में स्कॉटलैंड के प्रसिद्ध अर्थशास्त्री और राजनीतिक दार्शनिक जेम्स मिल ने यह कहा था। अब देखिए जेम्स मिल रेजिडेंट के बारे में क्या कर रहे हैं। देखिए, दरअसल दर दरअसल रेजिडेंट रियासत का राजा होता था। हम उसे अहस्तक्षेप की मनचाही निषेधाज्ञा के तहत काम करने की छूट देते हैं। जब जब तक स्थानीय राजा पूरी तरह अधीनस्थ रहता था और रेजिडेंट यानी ब्रिटिश सरकार के माफिक काम करता है तो चीज़ें आराम से चलती रहती। शासक के कामों में रेजिडेंट की दखल दखल दखलंदाजी के बिना सब कुछ चल चल जाता है। जब भी कुछ अलग तरह का घटता है, जब भी राजा कोई ऐसा रास्ता अपनाता है जिससे ब्रिटिश सरकार गलत मानती है तो टकराव और उथल पुथल पैदा हो जाता है, हो जाती है। ठीक है, जेम्स मिल ने लिखा है 1832 ईस्वी में। अब देखिए निषेधाज्ञा, यहाँ शब्दावलियों को आप समझिए। निषेधाज्ञा यानी निर्देश, अधीनस्थता यानी दब्बूपन। अब आइए, ये देखिए टीपू सुल्तान का यहाँ पे चित्र बना हुआ है, चित्र नंबर आठ है। ठीक, टीपू सुल्तान शेर ए मैसूर, भाई इसको हम देखिए। जब कंपनी को अपने राजनीतिक और आर्थिक हितों पर खतरा दिखाई दिया तो कंपनी ने प्रत्यक्ष सैनिक टकराव का भी रास्ता अपनाया। दक्षिण भारतीय राज्य मैसूर के उदाहरण से यह बात समझी जा सकती है। हैदर अली शासनकाल है इनका सत्रह सौ इकसठ से सत्रह सौ बयासी। ठीक है, हैदर अली जो है ये पिता हैं टीपू सुल्तान के। ठीक है, तो इन्होंने जो है शासन किया है मैसूर पे सत्रह सौ इकसठ से सत्रह सौ बयासी तक, और उसके विख्यात पुत्र टीपू सुल्तान शासनकाल है सत्रह सौ बयासी से सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी तक जो है टीपू सुल्तान ने शासन किया है। जैसे शक्तिशाली शासकों के नेतृत्व में मैसूर काफ़ी ताकतवर हो चुका था। मालाबार तट पर होने वाला व्यापार मैसूर रियासत के नियंत्रण में था। ठीक है, जहां से कंपनी काली मिर्च और इलायची खरीदती थी। सत्रह सौ पचासी ईस्वी में टीपू सुल्तान ने अपनी रियासत में पड़ने वाले बंदरगाहों से चंदन की लकड़ी, काली मिर्च, इलायची का निर्यात रोक दिया। सुल्तान ने स्थानीय सौदागरों को कंपनी के साथ व्यापार करने से रोक दिया था। टीपू सुल्तान ने भारत में रहने वाले फ्रांसीसी व्यापारियों से घनिष्ठ संबंध विकसित किए और उनकी मदद से अपनी सेना का आधुनिकीकरण किया। ठीक है, अब यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे हैं चित्र नंबर नौ।
ठीक है, टीपू सुल्तान के बेटों को बंधक के रूप में कॉर्नवालिस, ये देखिए कॉर्नवालिस के सामने पेश किया जा रहा है। डेनियल आर्म द्वारा, डेनियल आर्म द्वारा चित्रित सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी का ये चित्र है। ठीक है, ये देखिए पुत्रों को देख रहे हैं। कंपनी की फौजों को हैदर अली और टीपू सुल्तान ने कई बार युद्ध में हराया था, लेकिन सत्रह सौ बानवे ईस्वी में मराठों, हैदराबाद के निजाम कंपनी की संयुक्त फौजों के हमले के बाद टीपू सुल्तान को अंग्रेजों से संधि करनी पड़ी। इस संधि के तहत उसके दो बेटों को अंग्रेजों के बंधक के रूप में अपने पास जो है रख, रख लिया। ब्रिटिश चित्रकारों को ऐसे चित्र दृश्यों की तस्वीर बनाने में मजा आता था जिसमें अंग्रेजों की सत्ता की विजय दिखाई देती थी। देख रहे हैं किस तरह चित्र बनाया गया है, ये देखिए आप किस तरह दिखाया गया है। और ये देखिए, देख रहे हैं ना। आइए आगे देखिए, सुल्तान के इस कदमों से अंग्रेज आग बबूला हो गए। उन्हें हैदर अली और टीपू सुल्तान बहुत महत्वाकांक्षी, घमंडी और खतरनाक दिखाई देते थे। ठीक है, अंग्रेजों को लगता था कि ऐसे राजाओं को नियंत्रित करना, कुचलना जरूरी है। फलस्वरूप मैसूर के राजा साथ अंग्रेजों की चार बार जंग हुई। सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी से सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी, सत्रह सौ अस्सी से सत्रह सौ चौरासी ईस्वी, सत्रह सौ नब्बे ईस्वी से सत्रह सौ बानवे ईस्वी और सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी अंतिम युद्ध होता है जिसमें टीपू सुल्तान मारा जाता है। श्रीरंगपट्टनम की आखिरी जंग में कंपनी को सफलता मिलती है। अपनी राजधानी की रक्षा करते हुए टीपू सुल्तान मारे गए और मैसूर का राजकाज पुराने वोडियार राजवंश के हाथों में सौंप दिया गया। इसके साथ ही मैसूर पर भी सहायक संधि थोप दी गई। ठीक है, यहाँ पे आप देखिए टीपू की कहानियाँ, ये देखिए, इसे आप देखिए। राजाओं की छवि अक्सर जनश्रुतियों से, से भी बनती है। प्रचलित किस्मों में उनकी ताकत का खूब यशगान किया जाता है। सत्रह सौ बयासी ईस्वी में मैसूर के राजा बने टीपू सुल्तान के बारे में कहा जाता है कि एक बार वे अपनी फ्रांसीसी दोस्त के साथ जंगल में शिकार खेलने गए थे। वहाँ एक, एक शेर उनके सामने आ गया। उनकी बंदूक ने मौके पर साथ नहीं दिया और कटार भी जमीन पर गिर गई। फिर भी टीपू ने निहत्थे ही शेर का मुकाबला किया और आखिरकार कटा, कटार उठा ली। अंत में उसे शेर को मार गिराया। इसी तरह इसी के बाद उसे उन्हें जो है शेर ए मैसूर कहा जाने लगा। उनके राष्ट्रीय झंडे पर भी शेर की तस्वीर होती थी। ठीक है, यहाँ पे आप देखिए चित्र नंबर दस और टीपू का खिलौना शेर। यह टीपू के विशालकाय मशीनी खिलौने की तस्वीर है। इसमें एक नकली शेर यूरोपीय सिपाही को दबाए हुए है। जब उसका हैंडल घुमाया जाता था तो नकली शेर दहाड़ता था और सिपाही के भीतर से चीख की आवाज़ आती थी। अब यह खिलौना जो शेर लंदन स्थित विक्टोरिया एंड एल्बर्ट म्यूजियम में रखा है। चार मई सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी को जब अपनी राजधानी श्रीरंगपट्टनम की रक्षा करते हुए टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई तो अंग्रेज इस खिलौने को भी अपने साथ ले गए। आइए आगे अगला पॉइंट आप देखिए, मराठों से लड़ाई। ठीक है, इसे आप देखिए, अठारहवीं शताब्दी के आखिर से कंपनी मराठों की ताकत को भी काबू और ख़त्म करने के बारे में सोचने लगी थी। ठीक है, सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में पानीपत की तीसरी लड़ाई में हार के बाद दिल्ली से देश का शासन चलाने का मराठों का सपना चूर-चूर हो गया। उन्हें कई राज्यों में बांट दिया गया। इन राज्यों की बागडोर सिंधिया, होलकर, गायकवाड़ और भोसले जैसे अलग-अलग राजवंशों के हाथों में थी। ये सारे सरदार एक पेशवा सर्वोच्च मंत्री के अंतर्गत एक कन्फेडरेसी या जो है कन्फेडरेसी यानी गठबंधन, ठीक है, राज्य मंडल के सदस्य थे। पेशवा इस राज्यमंडल का सैनिक और प्रशासकीय प्रमुख होता था, पुणे में रहता था। महाजी सिंधिया और नाना फडणवीस अठारहवीं सदी के आखिरी दो प्रसिद्ध मराठा योद्धा और राजनीतिज्ञ थे। ठीक है, एक के बाद एक कई युद्धों में कंपनी ने मराठों को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। पहला युद्ध सत्रह सौ बयासी ईस्वी में सालबाई संधि के साथ खत्म हुआ, जिसमें कोई जो है पक्ष नहीं जीत पाया। दूसरा अंग्रेज मराठा युद्ध जो है अठारह सौ तीन से अठारह सौ पाँच में कई मोर्चों पर लड़ा गया। इसका नतीजा यह हुआ कि उड़ीसा यमुना के उत्तर के स्थित आगरा और दिल्ली सहित कई विभाग अंग्रेजों के कब्जे में आ गए। ठीक है, अंततः अठारह सौ सत्रह से अठारह सौ उन्नीस के बीच में तीसरे अंग्रेज मराठा युद्धों में मराठों की ताकत पूरी तरह कुचल दिया गया। पेशवा को पुणे से हटाकर कानपुर के पास बिठूर में पेंशन पर भेज दिया गया। अब विंध्य के दक्षिण में स्थित पूरे भूभाग पर कंपनी का नियंत्रण हो चुका था। लॉर्ड हेस्टिंग का ये आप देखिए ग्यारह नंबर ये चित्र है लॉर्ड हेस्टिंग का। ये चेहरा देखिए आप, कपड़े इस तरह हैं।
सर्वोच्चता का दावा, अब इसे आप देखिए, उपरोक्त विवरण से स्पष्ट है कि उन्नीसवीं सदी की शुरुआत में कंपनी क्षेत्रीय विस्तार की आक्रामक नीति पर चल रही थी। ठीक है, लॉर्ड हेस्टिंग 1813 से 1823 तक गवर्नर जनरल था के नेतृत्व में सर्वोच्चता, ठीक है, की एक नई नीति की शुरू शुरू एक नई नीति शुरू की गई। कंपनी का दावा था कि उसकी सत्ता सर्वोच्च है, इसलिए वह भारतीय राज्यों से से ऊपर है। अपने हितों की रक्षा के लिए वह भारतीय रियासतों का अधिग्रहण करने, अधिग्रहण की धमकी देने का अधिकार उसके पास मानती थी। यह सोच बाद में भी अंग्रेजों की नीतियों के नीतियों में दिखाई देती रही, लेकिन यह प्रक्रिया बेरोक चलती रही। उदाहरण के लिए जब अंग्रेजों ने कित्तूर, फिलहाल कर्नाटक में, एक छोटे से राज्य को कब्जे के लेने का प्रयास किया तो रानी चेन्नम्मा ने हथियार उठा लिए। ठीक है, ये देखिए चित्र नंबर बारह में कित्तूर रानी चेन्नम्मा की स्मृति में बनाई गई मूर्ति ये आप देख पा रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हुआ कि रानी चेन्नम्मा ने हथियार उठा लिए, है ना, और अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन छेड़ दिया। 1824 में उन्हें गिरफ्तार किया गया। अठारह सौ उनतीस में जेल में ही उनकी मृत्यु हो गई। चिन्नम्मा के बाद कित्तूर स्थित संगोली की एक गरीब चौकीदार रायन्ना ने प्रतिरोध जारी रखा। चौतरफा समर्थन और सहायता से उन्होंने बहुत सारे ब्रिटिश शेयरों और दस्तावेजों को नष्ट कर दिया। आखिरकार उन्हें भी अंग्रेज पकड़कर 1830 ईस्वी में फांसी पर लटका दिए। प्रतिरोध के ऐसे कई उदाहरण आप इस किताब में आगे पढ़ेंगे। ठीक है, अब आ जाइए आगे देखिए। 1830 के दशक के अंत में ईस्ट इंडिया कंपनी रूस के प्रभाव में से बहुत डरी हुई थी। कंपनी को भय था कि कहीं रूस का प्रभाव पूरी एशिया में फैलकर उत्तर पश्चिम से भारत को भी अपने चपेट चपेट में न ले ले। इसी डर के चलते अंग्रेज अब उत्तर पश्चिमी भारत पर भी अपना नियंत्रण स्थापित करना चाहते थे। उन्होंने 1838 ईस्वी से 1842 के बीच अफगानिस्तान के साथ एक लंबी लड़ाई लड़ी और वहां अप्रत्यक्ष कंपनी शासन स्थापित कर लिया। अठारह ईस्वी में सिंध भी कब्जे में आ गया। उसके बाद पंजाब की बारी थी। यहाँ महाराजा रणजीत सिंह ने कंपनी की दाल नहीं गलने दी। अठारह सौ उनतालीस में उनकी मृत्यु के बाद रियासत के साथ दो लंबी लड़ाइयाँ हुई। आखिरकार अठारह सौ उनचास ईस्वी में अंग्रेजों ने पंजाब का भी अधिग्रहण कर लिया। ठीक, ये देखिए महाराजा रणजीत सिंह का दरबार, ये आप देख पा रहे हैं, चित्र नंबर तेरह है। ठीक, यहाँ पे देखिए महाराजा रणजीत सिंह को दिखाया गया है और दरबारी गण उनके बैठे हुए हैं, ये आप देख पा रहे हैं। विलय नीति, अगला पॉइंट इसे पढ़िए।
अधिग्रहण की आखिरी लहर 1848 से 1856 के बीच गवर्नर जनरल बने लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में चली। लॉर्ड डलहौजी ने एक नई नीति अपनाई जिसे विलय नीति का नाम दिया गया। यह सिद्धांत इस तर्क पर आधारित था, अगर किसी शासक की मृत्यु हो जाती है तो उसका कोई पुरुष वारिस नहीं है तो उसकी रियासत हड़प हड़प कर ली जाएगी, यानी कंपनी के भूभाग का हिस्सा बन जाएगी। ठीक, यानी कंपनी के भूभाग का हिस्सा जो है बन जाएगी। इस सिद्धांत के आधार पर एक के एक के बाद एक कई रियासतें, जैसे सतारा देखिए 1848 ईस्वी में, संबल संबलपुर जो है 1850 ईस्वी में, उदयपुर अठारह सौ बावन में, नागपुर अठारह सौ तिरपन ईस्वी में और झांसी अठारह सौ चौवन ईस्वी में अंग्रेजों के हाथ में चली गई। ठीक है, आखिरकार 1856 में कंपनी ने अवध को भी अपने नियंत्रण में ले लिया। इस बार अंग्रेजों ने एक नया तर्क दिया। उन्होंने कहा कि अवध की जनता को नवाब के कुशासन से आज़ाद कराने के लिए कर्तव्य से बंधे हुए हैं, इसलिए वे अवध पर कब्जा करने को मजबूर हैं। अपने प्रिय नवाब को जिस तरह से गद्दी पर हटाया गया उसे देखकर लोगों में गुस्सा भड़क उठा। ठीक है, और अवध के लोग भी अठारह सौ सत्तावन के महान विद्रोह में शामिल हो गए। अब ये देखिए चित्र यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, संबलपुर के वीर सुरेंद्र साय का ये चित्र है। अब आ जाइए यहाँ पे मैप देख लीजिए। ये ये जो पीला वाला क्षेत्र आप देख रहे हैं ये है जो ब्रिटिश शासन के अधीन क्षेत्र हैं, और जो रेड में आप देख रहे हैं पूरा वो जो है क्षेत्र ब्रिटिश शासन के अधीन नहीं थे। ये समय कब है? ये है सत्रह सौ सत्तानवे का समय। ठीक है, तो आप देख पा रहे हैं बनारस, कलकत्ता और इधर आप जो है ये क्षेत्र अंग्रेज के कब्जे में है सत्रह सौ सत्तानवे में। उसके बाद देखिए 1840 का समय आता है। अब देखिए कितनी संख्या बढ़ गई, यहाँ से यहाँ तक अंग्रेज़ों का आप कब्जा दिख रहा है, है ना। देखिए एक बड़े हिस्से में अंग्रेज़ों का अधिकार आपको यहाँ पे मिल गया है, देख पा रहे हैं। और अब आ जाइए अठारह अठारह सौ सत्तावन का समय, ये देखिए अब ब्रिटिश शासन के अधीन ये देखिए जगह पूरा कितने ज़्यादा बढ़ गए हैं, देख पा रहे हैं आप, है ना।
तो अब आपने देखा यहाँ पे चित्र में बताया गया है ए बी सी, ये देखिए ए है, बी और सी, ये आप देख पा रहे हैं। तो भारत, अब यहाँ पे चित्र के बारे में लिखा है भारत में अंग्रेजों की फैलती सत्ताएं, ठीक है। इन नक्शों को भारत के वर्तमान राजनीतिक नक्शे के साथ रखकर देखें। तीनों नक्शे में उन इलाकों की पहचान करें जो ब्रिटिश शासन के अंतर्गत नहीं थे। ठीक, ये तो आप अपना मिलाइए, आप करना चाहे तो मिला सकते हैं। ठीक है, अब आइए अगला पॉइंट देखिए, नए शासन की स्थापना। ठीक, इसे आप देखिए, गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग 1773 से 1785 के बीच ये गवर्नर जनरल था। 1773 से 1785 उन बहुत सारे महत्वपूर्ण व्यक्तियों में से था जिस जिन्होंने कंपनी की ताकत फैलाने में अहम भूमिका अदा की थी। वारेन हेस्टिंग के समय तक आते आते कंपनी न केवल बंगाल की बल्कि बम्बई और मद्रास में भी सत्ता हासिल कर चुकी थी। ब्रिटिश इलाके मोटे तौर पर प्रशासकीय इकाइयों में बटे थे जिन्हें प्रेसी, प्रे, प्रेसिडेंसी कहा जाता था। इस समय तीन प्रेसिडेंसी बंगाल, मद्रास, बम्बई, ठीक है, हर एक शासन का गवर्नर पास होता था। ठीक है, सबसे ऊपर गवर्नर जनरल होता था। वारेन हेस्टिंग ने कई प्रशासकीय सुधार किए। न्याय के क्षेत्र में उसके सुधार खास तौर से उल्लेखनीय थे। 1772 ईस्वी से एक नई न्याय व्यवस्था स्थापित की गई। इस व्यवस्था में प्रावधान प्रावधान किया गया कि हर जिले में दो अदालतें होंगी, फौजदारी अदालत और दीवानी अदालत। दीवानी अदालतों के मुखिया यूरोपीय जिला कलेक्टर होते थे। मौलवी हिंदू पंडित उसके भारतीय कानूनों को व्याख्या करते थे। फौजदारी अदालतों अभी भी काजी मुफ्ती के अंतर्गत ही, लेकिन वे भी कलेक्टर की निगरानी में काम करते थे। ठीक है, अब ये काजी मुफ्ती क्या हैं, आइए इसे आप समझिए। देखिए देखिए आप, काजी एक न्यायाधीश, ठीक है, मुफ्ती क्या है, मुस, मुस्लिम समुदाय का एक न्यायविद जो कानूनों की व्याख्या करता है। काजी इसी इसी व्याख्या के आधार पर फैसले सुनाता है। ठीक है, अब देखिए महाभियोग भी एक शब्द है, इसे भी आप जानिए। जब इंग्लैंड के हाउस ऑफ कॉमन्स में किसी व्यक्ति के खिलाफ दुराचरण का आरोप लगाया जाता है तो हाउस ऑफ लॉर्ड्स, संसद का जो ऊपरी सदन में, उस पर व्यक्ति के खिलाफ मुकदमा चलता है, इसे महाभियोग कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखिए वारेन हेस्टिंग पर मुकदमा आरजी पलार्ड द्वारा चित्रित सत्रह सौ नवासी ईस्वी का समय, ये देखिए, ये आप देख पा रहे हैं।
जब वारेन हेस्टिंग सत्रह सौ पचासी ईस्वी में इंग्लैंड लौटा तो एडमंड बर्क बर्क ने उस पर बंगाल का शासन सही ढंग से न चलाने का आरोप जड़ दिया। इस आरोप को चलते हेस्टिंग पर ब्रिटिश में महाभियोग का मुकदमा चलाया गया, जो सात साल चला। ठीक है, अब देखिए आइए आगे। एक बड़ी समस्या यह थी कि ब्राह्मण पंडित जो है धर्मशास्त्र की अलग-अलग शाखाओं के हिसाब से स्थानीय कानूनों की अलग-अलग व्याख्या कर देते थे। ठीक है, इस भि-, इस भिन्नता को खत्म करने, समरूपता लाने के लिए सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में ग्यारह पंडितों को भारतीय कानूनों का संकलन तैयार करने का काम सौंपा गया। एन बी हालेड, हाल हेड ने इस संकलन का अंग्रेजी में अनुवाद किया। सत्रह सौ अठहत्तर ईस्वी तक यूरोपीय न्यायाधीशों के लिए मुस्लिम कानूनों को भी एक संहिता तैयार जो है कर ली गई थी। सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत एक नए सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। इसके अलावा कलकत्ता में अपीली अदालत, सदर निजामत की अदालत की भी स्थापना की गई। भारतीय जिले में कलेक्टर सबसे बड़ा ओहदा होता था। जैसा कि नाम से ही पता चलता है, उसका मुख्य काम लगान और कर इकट्ठा करना तथा न्यायाधीशों, पुलिस अधिकारियों व दरोगा की सहायता से जिले में कानून व्यवस्था बनाए रखना होता था। उसका कार्यालय कलेक्ट्रेट सत्ता और संरक्षण का नया केंद्र बन गया था। पुराने सत्ता केंद्रों को हाशिए पर ढकेल दिया। ठीक है, अब यहाँ पे आइए स्रोत पाँच को आप देख लीजिए। मैं सबके शत्रु और उत्पीड़क पर महाभियोग चला रहा हूँ। ठीक है, वारेन हेस्टिंग के महाभियोग की कार्रवाई के दौरान एडमंड बर्क ने एक जो है उत्तेजनापूर्ण भाषण दिया, जिसकी एक हिस्सा यहाँ पे इस प्रकार था। देखिए, मैं उनके हेस्टिंग के ऊपर भारत के लोगों की ओर से महाभियोग चला रहा हूँ, जिनके अधिकारों को उन्होंने पैरों तले रौंद दिया, जिनके देश को उन्होंने रेगिस्तान बना दिया। अंत में मानव स्वभाव के नाम पर, स्त्री पुरुष के नाम पर, हर उम्र के नाम पर, हर ओहदे के नाम पर मैं सबके साधा शत्रु और सबके उत्पीड़क पर महाभियोग चला रहा हूँ। ठीक है, अब आइए अगला पॉइंट देखिए। कंपनी की फौज। कंपनी के साथ भारत में शासन और सुधार नए विचार तो आए, लेकिन उसकी असली सत्ता सैनिक ताकत में थी। मुगल फौज मुख्य रूप से घुड़सवार, ठीक है, सवार क्या है? घोड़े पर चलने वाले प्रशिक्षित, ठीक है, और पैदल सेना थी। उन्हें तीरंदाजी और तलवारबाजी का प्रशिक्षण दिया जाता था। सेना में सवारों का दबदबा रहता था। मुगल साम्राज्य को एक विशाल पेशेवर प्रशिक्षण वाली पैदल सेना की जरूरत महसूस नहीं हुई होती थी। ग्रामीण इलाकों में सशस्त्र किसानों की बड़ी संख्या थी। स्थानीय जमींदार मुगलों को जरूरत पड़ने पर पैदल सिपाही मुहैया कराते थे। अठारहवीं सदी में जब अवध और बनारस जैसी रियासतों को में किसानों को भर्ती करके पेशेवर सैनिक प्रशिक्षण दिया जाने लगा तो यह सूरत बदलने लगी। ईस्ट इंडिया कंपनी ने जब अपनी सेना के लिए भर्ती शुरू की तो उसने यह तरीका अपनाया। अंग्रेज अपनी सेना को सिपाही, जो भारतीय शब्द सिपाही से बना है, आर्मी कहते थे। ठीक है, 1820 के दशक में जैसे जैसे युद्ध तकनीक बदलने लगी, कंपनी की सेना में घुड़सवार टुकड़ियों की जरूरत कम होती गई। इसकी वजह यह थी कि ब्रिटिश साम्राज्य बर्मा, अफगानिस्तान, मिस्र में भी लड़ रहा था, जहां सिपाही मस्केट, तोड़ेदार बंदूक, मैचलाक से लैस होते थे। ठीक है, तो मैं मैचलाक क्या है, मस्केट क्या है, पहले आप लोग ये पढ़ लीजिए। ठीक है, देखिए यहाँ पे धर्मशास्त्र क्या है। संस्कृत की ऐसी कृतियाँ जिसमें सामाजिक और सामाजिक तौर तरीकों और आचरण के सिद्धांतों की व्याख्या की जाती है। ऐसे धर्मशास्त्र ईसा पूर्व 500 वर्ष से भी पहले लिखे गए थे। ठीक है, धर्मशास्त्र समझा आपने। संस्कृत की ऐसी कृतियाँ जिसमें सामाजिक तौर तरीकों और आचरण के सिद्धांतों की व्याख्या की जाती है, ये धर्मशास्त्र ईसा पूर्व ईसा पूर्व 500 वर्ष से भी पहले लिखे गए थे। ठीक है, सामाजिक तौर तरीकों और आचरण के सिद्धांतों की व्याख्या की जाती है। ठीक, सवार का मतलब घुड़सवार, मस्केट पैदल सिपाही द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली एक भारी बंदूक। मैचला क्या है? शुरुआती दौर की बंदूक जिसमें बारूद को माचिस से चिंगारी दी जाती थी। ठीक, आगे देखिए, कंपनी की सेना के सिपाहियों को बदलती सैनिक आवश्यकताओं का ध्यान रखना पड़ता था और अब उनकी पैदल टुकड़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होती जा रही थी। यहाँ पे चित्र नंबर तेरह आप देखिए, कंपनी के लिए काम करने वाले बंगाल का एक सवार है, एक अज्ञात भारतीय चित्रकार द्वारा बनाया गया है। समय है सत्रह सौ अस्सी ईस्वी में बनाया गया है। ठीक है, मराठों और मैसूर के साथ हुए युद्धों के बाद कंपनी को अपने घुड़सवार टुकड़ियों को मजबूत करने की अहमियत समझ में आने लगी।
ठीक है, अब आइए आगे देखिए। उन्नीसवीं सदी की शुरुआत में अंग्रेज एक समरूप सैनिक संस्कृति विकसित करने लगे। सिपाहियों को यूरोपीय ढंग का प्रशिक्षण, अभ्यास और अनुशासन सिखाया जाने लगा। अब उनका जीवन पहले से भी ज़्यादा नियंत्रित था। इस कोशिश में कभी-कभी समस्याएं भी आ जाती थी, क्योंकि पेशेवर सिपाहियों की सेना खड़ी करने के चक्कर में अंग्रेज कई बार जाति समुदाय की भावनाओं को नज़रअंदाज कर देते। भला लोग अपनी जाति या धार्मिक भावनाओं को इतनी आसानी से कैसे छोड़ सकते थे? क्या वे खुद को अपने समुदाय का सदस्य मानने के बजाय सिर्फ सिपाही मान सकते थे? सिपाही क्या महसूस करते थे अपने जीवन और अपनी पहचान, यानी वे कौन हैं, इस बात के एहसास में जो बदलाव आ रहे थे उसके उनको सिपाहियों ने किस तरह देखा। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हमें सिपाहियों की उस दुनिया की झलक दिखाता है। इस विद्रोह के बारे में आप अध्याय पाँच में पढ़ेंगे। ठीक है, अब आइए निष्कर्ष को देख लीजिए। ईस्ट इंडिया कंपनी एक व्यापारिक कंपनी से बढ़ते बढ़ते एक भौगोलिक औपनिवेशिक शक्ति बन गई। उन्नीसवीं सदी की शुरुआत में नई भाप तकनीक आने से यह प्रक्रिया और तेज हो गई। समझ रहे हैं ना, ईस्ट इंडिया ईस्ट इंडिया कंपनी एक व्यापारिक कंपनी से बढ़ते बढ़ते एक भौगोलिक औपनिवेशिक शक्ति बन गई। देख रहे हैं ना, तो आपने देखा व्यापार करने आए थे, अब देखिए कितनी ताकत बढ़ गई, इन्होंने कब्जा कर लिया भारत पे। और उन्नीसवीं सदी की शुरुआत में नई भाप तकनीक आने से यह प्रक्रिया और तेज हुई। तब तक समुद्र मार्ग से भारत पहुंचने में छः से आठ माह का समय लग जाता था। ठीक है, भाप से चलने वाले जहाज़ों ने यह मात्र तीन हफ्तों में ही समेट दी। अब सोचिए कहाँ छः से आठ महीने लगते थे आने में, अब अब भाप का जो आ गया है अब कितना लग रहा है, मात्र तीन हफ्ते में ही ये यात्रा पूरी हो रही है। ठीक है, और देखिए इसके बाद ज़्यादा से ज़्यादा अंग्रेज और उसके परिवार भारत जैसे दूर देश में आने लगे। ठीक है, समझ रहे हैं ना, इसके बाद ज़्यादा से ज़्यादा अंग्रेज और उसके परिवार भारत जैसे दूर देश में आने लगे। अब तो भाई छः से आठ महीना लगता था, अब तीन हफ्ते में पहुंच रहे हैं, तो आवागमन ज़्यादा हो गया। अठारह सौ सत्तावन तक भारतीय उपमहाद्वीप के तिरसठ प्रतिशत भूभाग और अठहत्तर प्रतिशत कम आबादी अब कंपनी का सीधा शासन स्थापित हो चुका था। ठीक है, तिरसठ प्रतिशत भूभाग पर अठहत्तर प्रतिशत आबादी पर कंपनी का सीधा जो है शासन स्थापित हो चुका था। देश के शेष भूभाग और आबादी पर कंपनी का अप्रत्यक्ष प्रभाव था। ठीक है, इस प्रकार व्यवहारिक स्तर पर ईस्ट इंडिया कंपनी पूरे भारत को अपने नियंत्रण में ले चुकी थी। ठीक, तो दोस्तों ये आपका जो है हो गया कंप्लीट। आपने आपने देखा दोस्तों कि अध्याय जो है क्लास कच Class-8 का अध्याय दो आपने आज पढ़ा, व्यापार से साम्राज्य तक कंपनी की सत्ता स्थापित होती है। ठीक है, ये चैप्टर आपका कंप्लीट हुआ। तो दोस्तों अगर कोई कंफ्यूजन होगी, कुछ कमेंट होगा तो आप पूछिएगा कमेंट करके। ठीक है, और अच्छा लगा है तो भाई प्यारे प्यारे कमेंट भी आप कर सकते हैं। ठीक है, लाइक करिए, शेयर करिए। ठीक है, तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अगले वीडियो में। वीडियो आपने देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।